सर्च इंडिया कहानी से सच्चाई तब सच्च इंडिया से दुर्वेभार कर रहा है उसके साइन कराने के लिए साइन कराया जा रहा है और किस बात के लिए मार पिटाई की जा रही है क्यों उससे दुर्वेभार किया जा रहा है आईए आपको बताते एक तरफ देश में महीला सशक्ति करण के लिए योजनाए बनाई जा रही हैं वहीं दूसरी और अब भी महीलाओं के मौलिक अधिकार और कानूनी अधिकारों का हनन हो रहा है बिहार के पूर्णिया जिले के गणेश पुर्गाओं की सरपंच के पती ने भरी पंचायत में एक लड़की के साथ मार पीट की मामला प्रेम विवाह का था लड़का लड़की ने घर से भाग कर कोर्ट मैरेज कर ली थी जब करना का वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो गया सब्सक्राइब करना जल्दी का कलम लाव जल्दी पकार यानि या नजगा लगा लगाव जल्दी पकार लड़की का नाम हम नहीं जाहिर कर रहे हैं नहीं उसकी जो गोपनियता है उसको बनाए रख रहे हैं जिसने पूर्णिया के ही बैरागाची इलाके के एक लड़के से बीते 12 दिसंबर को कानूनी शादी कर ली थी इसके बाद गणिश्कपुर की नव निर्वाचित सरपंच किरन देवी के पती सुरेंदर चौधरी ने लड़की पर शादी तोड़ने और एगरिमेंट पर साइन करने का दवाब बनाया लेकिन लड़की ने हाथ पर जोड़ते हुए साइन करने से मना कर दिया तो सरपंच ने सारी पंचायत के सामने सारे गाओं के सामने उसे मारपीट करने की कोशिश की उससे दुर्विभार किया लेकिन उस लड़की ने साइन नहीं किया और ये सारा मामला रिकार्ड हो गया वीडियो में और वीडियो वाइरल हो गई सोशल मीडिया पर आज के समाज में भी जहां महिलाओं के सशक्तिकरण की बात की जा रही ही है उनको विशेश अधिकार दिये जा रहे हैं उस सब के बीच ये वीडियो एक तमाचा है साशन पर, प्रशाशन पर, हमारे समविदान पर इस वीडियो के वाइरल होते ही लोगों का गुसा फूट पड़ा लोगों ने बिहार के सीम नीतीश कुमार को टैक करते वे लिखा कि ये महिला आरक्षन का दुरुपयोग है अभी भी महिला सीटो पर उनके पती ही काम करते हैं इसलिए अब सरपंच पती, वाइड पती, मुख्या पती जैसे पदनाम चलने लगे हैं लोग कह रहे हैं इनी वजों से महिला शश्रिक्तिकरण केवल एक कागज पर एक योजना बन कर रह गई है अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई है तो प्लीज चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बिल को ओन करना ना भूले जिससे हमारी चैनल पर अप्लोड होड़े इन्फोर्मेटिव वीडियो का पता आपको टाइम पे चल सके थैंक यू एंड स्टे टून विट सर्च इंडिया न्यूज